राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज से दो दिवसीय मेवाड़ और बागड़ के दौरे पर हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय में आयोजित बत्तीसवें दीक्षांत समारोह में शिरकत की, तो वहीं दोपहर बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सिटी पैलेस पहुंची। सिटी पैलेस में राष्ट्रपति का मेवाड़ी परंपरा के मुताबिक जोरदार स्वागत हुआ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू दो दिवसीय मेवाड़ और बागड़ के दौरे पर हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय में आयोजित बत्तीसवें दीक्षांत समारोह में शिरकत करते हुए दीक्षांत समारोह को संबोधित किया। इस दौरान राष्ट्रपति ने कहा, यह गर्व की बात है कि जिनको यहाँ मेडल दिया जा रहा है उनमें भी बेटियों की संख्या ज़्यादा है। इस दौरान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने छात्रों को नसीहत देते हुए कहा कि छात्र ऐसा कोई काम नहीं करें जिसके चलते उनके चरित्र पर दाग लगे। कार्यक्रम में राज्यपाल हरिबाबू किशन राव बागड़े, पंजाब के राज्यपाल और चंडीगढ़ के प्रशासक गुलाब चंद कटारिया, डिप्टी सीएम डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा भी बतौर मुख्य अतिथि मौजूद रहे। फिलहाल राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सिरोही के माउंट आबू स्थित ब्रह्म कुमारी संस्थान के मानसरोवर में है। मानसरोवर में ही राष्ट्रपति के रात्रि विश्राम का कार्यक्रम है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कल से माउंट आबू में आयोजित हो रहे वैश्विक शिखर सम्मेलन का आगाज करेंगी, तो वहीं वैश्विक शिखर सम्मेलन का आगाज करने के साथ राष्ट्रपति बांसवाड़ा के लिए रवाना हो जाएंगी। राष्ट्रपति बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम में आयोजित होने वाले आदि गौरव सम्मान समारोह में शिरकत करेंगी।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सेना के विशेष विमान से पहुंची आबू रोड के मानपुर हवाई पट्टी पर। मानपुर हवाई पट्टी पर पहुंचने पर संभागीय आयुक्त, आईजी, जिला कलेक्टर सहित अधिकारियों ने की अगवानी। मंत्री ओटाराम देवासी, मंत्री जोराराम कुमावत ने भी किया स्वागत सत्कार। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज शाम पाँच बजे सेना के विशेष विमान से आबू रोड के मानपुर हवाई पट्टी पहुंची। राष्ट्रपति के साथ Rajasthan के राज्यपाल हरिभाऊ किशनराव बागड़े साथ रहे। राष्ट्रपति के आगमन को लेकर संभागीय आयुक्त प्रतिभा सिंह, आईजी प्रदीप मोहन शर्मा, जिला कलेक्टर अल्पा चौधरी, एसपी अनिल कुमार ने स्वागत अगवानी की। इस दौरान राज्य मंत्री ओटाराम देवासी, मंत्री जोराराम कुमावत, ब्रह्मा कुमारी संस्थान के पदाधिकारियों ने भी राष्ट्रपति का स्वागत सत्कार किया। कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच राष्ट्रपति का काफिला सीधे ब्रह्मा कुमारी संस्थान के मानसरोवर परिसर पहुंचा, जहां राष्ट्रपति रात्रि विश्राम करेगी। राष्ट्रपति की सुरक्षा में मानपुर हवाई पट्टी से लेकर मानसरोवर परिसर तक जगह-जगह पुलिस जवान तैनात किए गए। वहीं मानसरोवर में हाई लेवल सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं। राष्ट्रपति के मानसरोवर पहुंचने पर ब्रह्मा कुमारी संस्थान के पदाधिकारियों ने उनका स्वागत अभिवादन किया। राष्ट्रपति कल शुक्रवार को ब्रह्मा कुमारी संस्थान द्वारा आयोजित वैश्विक शिखर सम्मेलन में सुबह साढ़े नौ बजे शांतिवन के डायमंड हॉल में शुभारंभ करेगी। इस मौके पर Rajasthan के राज्यपाल हरिभाऊ किशनराव बागड़े भी मौजूद रहेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू वैश्विक शिखर सम्मेलन में कल भाग लेगी। चार दिवसीय वैश्विक शिखर सम्मेलन में कई जानी मानी हस्तियां शिरकत करेगी। वहीं केंद्रीय मंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल भी इस सम्मेलन में भाग लेंगे।
बीकानेर पुलिस लगातार एक्शन मोड में नजर आ रही है। खास तौर पर बाइक चोरी और नशे के खिलाफ पुलिस की कार्रवाइयां बढ़ रही हैं। आज नया शहर थाना पुलिस ने 75 ग्राम स्मैक पकड़ी, साथ ही साथ तीन लोगों को भी गिरफ्तार किया है। थानाधिकारी विक्रम तिवारी ने इस कार्रवाई को अंजाम दिया। आईजी ओम प्रकाश और एसपी कावेंद्र सागर के निर्देशन में ये कार्रवाई की गई है। गौरतलब है कि कुछ दिन पहले ही नया शहर थाना पुलिस ने चोरी की गई बाइक का जखीरा पकड़ा था और कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया था। दरअसल ये शिकायत बार बार मिल रही थी कि शहर के भीतर स्मैक, गांजा और इस तरह से जो है नशीले पदार्थ बिक रहे हैं। ऐसे में एसपी कावेंद्र सागर के निर्देशन में लगातार टीम एक्टिव मोड में है और इस तरह की कार्रवाइयों को अंजाम दिया जा रहा है।
क्रेशर से भरे ट्रक ने स्लीपर कोच को मारी टक्कर, हादसे में 12 यात्री हुए घायल, तो वहीं ट्रक चालक मौके से हुआ फरार। आगरा जयपुर नेशनल हाईवे इक्कीस पर नदबई उपखंड के गांव हंतरा के ओवरब्रिज के पास यातायात नियम के विरुद्ध गलत दिशा में चल रहे क्रेशर से भरे एक ट्रक ने सामने से आ रही स्लीपर कोच में टक्कर मार दी। हादसे में स्लीपर कोच के परिचालक सहित सात यात्री घायल हो गए, जबकि कोच में सवार अन्य 35 यात्री बाल बाल बच गए। वहीं घटना के तुरंत बाद ट्रक चालक व खल्लासी मौके से फरार हो गया। सूचना मिलते ही लखनपुर थाना की डेरामोड़ पुलिस मौके पर पहुंची और स्लीपर कोच में फंसे घायल यात्रियों को बाहर निकलवाया और एम्बुलेंस की मदद से भरतपुर के आरबीएम अस्पताल पहुंचाया। वहीं घटना के बाद लखनपुर थाना की डेरा चौकी पुलिस ने दोनों वाहनों को अपने कब्जे में ले लिया और घटना स्थल से फरार हुए ट्रक चालक की तलाश में जुट गई है।